JSX. तो आपने शायद ये कई बार सुना होगा कि React JS के अंदर हम जो है नॉर्मल HTML नहीं लिखते, इसके अंदर हम JSX लिखते हैं, ठीक है। तो आज हम इस वीडियो में यही जानेंगे कि बेसिकली JSX होता क्या है और ये कितना डिफरेंट है नॉर्मल HTML से, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा कोई भी अगर हम कंपोनेंट क्रिएट करते हैं React JS के अंदर, लाइक यहाँ पर हमारा जो है नॉर्मल ऐप कंपोनेंट क्रिएटेड है, इस React कंपोनेंट के अंदर ये रिटर्न मेथड है। इस रिटर्न मेथड के अंदर हमारे पास जो HTML लिखा हुआ है यही HTML जो है ये है JSX बेसिकली, ठीक है। तो React JS क्या करता है, कंपाइल कर देता है इसको नॉर्मल HTML में जब ये ब्राउज़र पर रेंडर होता है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर इसको इंस्पेक्ट करके देखूँ तो ये नॉर्मल डिव की तरह ही अपेंड हुआ होगा। ये वाली जो डिव यहाँ दिख रही है वो React JS ने बेबल के थ्रू कंपाइल करके जो है नॉर्मल HTML बना के उसको ब्राउज़र पर रेंडर कर दी। अगर आप जानना चाहते हैं कि बेबल कैसे काम करता है तो आप बेबल की वेबसाइट पर जाके पढ़ सकते हैं। Babel is a JavaScript compiler और ये जो है बेसिकली JSX क्या होती है, JSX is stands for JavaScript XML, ठीक है ना, JavaScript XML। तो बिहाइंड द सीन ये है JavaScript ही, ये HTML नहीं है। JSX जो है वो JavaScript ही होता है और React JS जो है बेबल के थ्रू उस JavaScript को HTML में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। तो ये तो है सबसे मेन चीज़ जो आपको याद रखनी है, ठीक है। और उसके अलावा हम हमें अगर यहाँ पर लिखना तो बेसिकली देखिए जो बिगिनर्स होते हैं ना उनको तो पता भी नहीं चलेगा कि आ, हम जो है HTML नहीं लिख रहे हैं, हम JSX लिख रहे हैं, ठीक है ना। React JS ने इतना ब्यूटीफुली इसको क्रिएट करा है JSX को कि नॉर्मल डेवलपर्स जो हम लोग होते हैं हमें लगता भी नहीं है कि हम नॉर्मल HTML नहीं लिख रहे हैं, ठीक है। लाइक HTML के अंदर अगर मुझे कोई सी नेस्टेड डिव्स क्रिएट करनी है या फिर लिस्ट आइटम्स क्रिएट करनी है, कुछ भी क्रिएट करना है तो मैं ऐसे ही क्रिएट करूँगा। Let me just show you. मैंने एक डिव क्रिएट करी, उस डिव में एक और डिव क्रिएट कर दी और इसके अंदर मैंने UL क्रिएट कर दिया, उसके अंदर मैंने थ्री LIs क्रिएट कर दी, ठीक है। और यहाँ पर मैंने कुछ टेक्स्ट वगैरह डाल दिया। तो अगर मैं नॉर्मल HTML लिखता तब भी मैं ये चीज़ ऐसे ही क्रिएट करता, ठीक है। और JSX के अंदर भी सेम तरीका है, ठीक है। तो देखिए अगर आप HTML जानते हैं तो JSX आपके लिए बहुत ज़्यादा इजी रहने वाला है। यहाँ पर आपको कोई भी डिफरेंस पता नहीं चलेगा, आपको लगेगा भी नहीं कि आप JSX लिख रहे हैं, आप नॉर्मल HTML नहीं लिख रहे हैं। बट द थिंग इज़ के यहाँ पे आ, हमारे पास कुछ एडवांटेजेस हैं, ठीक है ना। हम JSX में बेसिकली ये है तो JSX ही, ठीक है ना, JavaScript ही है ये। तो यहाँ पर हमें कुछ एडवांटेजेस मिलते हैं, like let me just show you. Normal HTML के अंदर हम कैलकुलेशन, हम जो है डायनेमिक वैल्यूज ऐड नहीं कर सकते। लाइक मुझे जो है यहाँ पे कुछ वैल्यू लिखनी है, लाइक टू प्लस टू, ठीक है ना, क्या मैं नॉर्मल HTML में कर सकता हूँ? ये नहीं कर सकता, बट JavaScript के अंदर ये सिंटैक्स वैलिड है, ठीक है, तो ये यहाँ पर भी काम करेगा। सी दिस फोर हो गया, ठीक है ना, इसको मैं चेंज कर देता हूँ, फाइव कर देता हूँ, उधर सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है हम JSX में कर सकते हैं, बट हम ये वाली चीज़ें नॉर्मल HTML में नहीं कर सकते, ठीक है। उसके अलावा कंडीशनल रेंडरिंग हो जाती है। Let me just show you the conditional rendering part. Conditional rendering के अंदर क्या होता है, जैसे कि हमारे पास कोई सा वेरिएबल है, लेट शो, ठीक है, और इसको हम कर देते हैं ट्रू। अगर ये शो जो है ट्रू है, इस इसको कर देते हैं इज शो, ठीक है। अगर ये शो ट्रू है तो ही ये वाला जो एल आई है, फर्स्ट वाला एल आई, वो दिखना चाहिए, अदरवाइज नहीं दिखना चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, मैं इसको कंडीशनली जो है रेंडर करूँगा। लाइक मैं इसको कर्ली ब्रैकेट के अंदर रैप कर दूंगा, अपना वेरिएबल डालूंगा और यहाँ पे एंड एंड लगा के इसको रेंडर कर दूंगा। लाइक अगर ये वेरिएबल जो मैंने यहाँ पे डाला, अगर ये ट्रू है, ठीक है ना, ये जो एंड एंड है इसका मतलब ये है कि अगर ये वाली वैल्यू ट्रू है तो ही ये एंड एंड के आगे जो भी हमारा HTML लिखा हुआ है ये रेंडर हो, अदरवाइज ना हो, ठीक है। तो देखिए अभी ये ट्रू है तो ये इधर रेंडर हो रहा है। अगर मैं इसको यहाँ पे फॉल्स कर दूँ तो देखिए वो जो है गायब हो गया, ठीक है, वो रेंडर नहीं हो रहा। तो ये चीज़ें, ये एडवांटेजेस हमारे पास किस में है, JSX में है, क्योंकि ये JavaScript है और ये सेम चीज़ जो है हम नॉर्मल HTML CSS के अंदर नहीं कर सकते। और इसी के साथ देखिए कुछ चीज़ें और भी हैं, लाइक अगर हमें कोई पार्ट जो है, like I have a method here, ठीक है ना, कॉन्स्ट रेंडर हेडर, मैंने इसका नाम दे दिया हेडर। मैं हेडर हेडर के HTML को सेपरेट रखना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं हेडर का HTML जो है इस रेंडर हेडर मेथड के अंदर लिख दूंगा। यहाँ पर मैं रिटर्न मेथड लिखूंगा और इसके अंदर वो हेडर की जो डिव है, लाइक हेडर, और इसके अंदर मैं जो है नेव आइटम्स ले लूँगा, नेव होम अबाउट कॉन्टैक्ट, ठीक है। अब मैं इसको सेव करके यहाँ पर रेंडर करवा दूंगा इस यूएल से पहले। अगर मुझे इसको रेंडर करवाना है तो मैंने इस मेथड को कॉल करवाया और इसको इन्वोक करवाया यहाँ पे। अब देखिए आप यहाँ पर हमारा हेडर जो है वो डायरेक्ट उस मेथड में से आ गया, ठीक है। तो ये सारे हमारे जो है ना एडवांटेजेस हैं JSX के अंदर on top of the normal HTML, ठीक है। तो इतना ही डिफरेंस था JSX में और HTML के अंदर, नॉर्मल HTML में। तो आपको जो है ज़्यादा इस चीज़ को समझने की ज़रूरत भी नहीं है एक्चुअली कि बिहाइंड द सीन ये जो है JavaScript JavaScript को React JS कैसे कन्वर्ट करता है, JSX को कैसे कन्वर्ट करता है नॉर्मल HTML से नॉर्मल HTML में, क्योंकि ये जो चीज़ है ना ये एक्चुअली React JS ने इतनी ज़्यादा स्मूथ इसीलिए और इतनी ज़्यादा आइडेंटिकल नॉर्मल HTML से इसीलिए बनाई है ताकि जो है नॉर्मल जो डेवलपर्स होते हैं उनको फील भी ना हो कि वो HTML नहीं लिख रहे हैं। तो I hope आपको जो है ये आ, समझ में आया होगा कि JSX क्या है और ये कैसे काम करता है, ठीक है। तो अगर आपने वीडियो अभी तक लाइक नहीं करी है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट सेक्शन की तरफ।